नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. इस वीडियो में हम बात करेंगे बेस्ट स्टॉक से, जो कि इसमें फाइव स्टॉक लार्ज कैप है और फाइव स्टॉक जो है mid cap small cap range का स्टॉक है। तो इसमें आप खुद का एनालिसिस जरूर कीजिएगा कोई भी स्टॉक को बाई करने से पहले। मेरा कहने पे आपको जस्ट यहाँ पे एनालिसिस करना है, उस बेस पे आपको स्टॉक बाई करना है। यहाँ पे मेरा कोई बाइंग और सेलिंग का रिकमेंडेशन नहीं है फ्रेंड्स। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप इस चैनल पर नया है चैनल को तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके साथ में घंटी बटन को भी प्रेस करके रख लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिल सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो फ्रेंड्स। पहला स्टॉक जो है यहाँ पे एबॉट इंडिया है। एबॉट इंडिया में जिस हिसाब से पैनिक हो रहा है फ्रेंड्स, मेरे हिसाब से पैनिक नहीं करना चाहिए, क्योंकि कंपनी बहुत फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग कंपनी है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि स्टॉक में करेक्शन हो गया इसका मतलब यहाँ से बहुत बड़ा प्रॉब्लम कुछ है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस का इशू, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए अगर न्यूज की बात करेंगे, इतना बड़ा न्यूज भी इसमें कुछ नहीं है और कंपनी में ऐसा फंडामेंटली अभी तक कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। स्टॉक का अगर ऑल टाइम हाई की बात करेंगे, स्टॉक का ऑल टाइम हाई है यहाँ पे तेईस हजार नौ सौ चौंतीस है और स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है सोलह हजार के पास में स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से स्टॉक में अभी बहुत बड़ा सा करेक्शन हो चुका है। मेरे हिसाब से अभी ये स्टॉक को अपना पोर्टफोलियो में आप लेके चल सकते हैं, क्योंकि ये सब बाइंग मौका होता है, ठीक है ना। ऐसा मौके पे अगर आप बाइंग करेंगे आप बहुत बड़ा वेल्थ बना सकते हैं लॉन्ग टर्म में, ठीक है। स्टॉक का अभी भी अगर आप देखेंगे यहाँ पे लॉन्ग टर्म में सत्ताईस सौ बत्तीस परसेंटेज का स्टॉक रिटर्न दिया है, ठीक है। बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक रहा है। तो यहाँ पे और एक चीज देखिए, यहाँ पे 83% का यहाँ पे एनालिस्ट बोल रहे हैं कि स्टॉक को बाई करके चल सकते हैं, ठीक है। और जिनके पास में इसका पेड वर्जन होगा तो वो जरूर देख सकते हैं कि इसका मिड टर्म का क्या टारगेट है और शॉर्ट टर्म का क्या टारगेट है। Technical Analysis पे हम वही स्टॉक के बारे में बात करते हैं, आपने अगर उसका टारगेट जानना है तो आप बिल्कुल जाके देख सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। और कंपनी का देखिए, कंपनी में क्या प्रॉब्लम है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। कंपनी एक लार्ज कैप कंपनी है, थर्टी फोर थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है। उसके साथ में company health, health care segment में है और कंपनी का R O C forty six percentage का है और कंपनी के ऊपर डेट भी इतना ज़्यादा नहीं है, लो डेट कंपनी है। कंपनी के ऊपर जीरो पॉइंट जीरो सेवन का डेट है, इतना ज़्यादा डेट भी नहीं है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे, यहाँ पे कंपनी का यहाँ पे डिविडेंड यील्ड भी बहुत बढ़िया है, वन पॉइंट सेवन परसेंटेज का डिविडेंड यील्ड है, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे फ्रेंड्स, जो कि सेकंड स्टॉक है, कि दिग्गज स्टॉक है। ऐसा स्टॉक में हमेशा हर कोई बोलता है कि बाइंग का मौका आना चाहिए, बाइंग का मौका आना चाहिए। फ्रेंड्स अभी ये मौका दे रहा है, इससे ज्यादा और क्या मौका चाहिए। देखिए ये स्टॉक जो है इतना बड़ा करेक्शन तभी होता है जब मार्केट में बहुत बड़ा सा फॉल होता है, नहीं तो वैसे ये स्टॉक में गिरावट देखने को नहीं मिलता है। पाँच हजार नौ सौ का स्टॉक था, अभी चार हजार पे आ चुका है, उन्नीस सौ रुपये का डिस्काउंट है इस स्टॉक में। और स्टॉक का देखिए जब से लिस्टिंग हुआ है तो यहाँ पे पाँच सौ सत्रह परसेंटेज का पॉजिटिव रिटर्न दिया है। और कितना साल में देखिए यहाँ पे दो हज़ार सत्रह से लेके अभी तक का ठीक पाँच साल, पाँच साल में स्टॉक ने पांच टाइम्स से भी रिटर्न दे दिया इतना बड़ा करेक्शन के बावजूद भी। और कंपनी देखिए ये स्टॉक में आप अगर कैपिटल इन्वेस्टमेंट करेंगे एक कंपनी में डर लगेगा क्या?
Two lakh fifty nine thousand crore का मार्केट कैप है, ठीक है। तो ये स्टॉक में बिल्कुल आपको अपना नज़र में रखना चाहिए। और आर ओ सी ट्वेल्व का है, लो डेट कंपनी है, कंपनी के ऊपर इतना ज़्यादा डेट नहीं है, ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है, zero point zero four percentage का डेट है कंपनी के ऊपर। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे। यहाँ पे एसेट मैनेजमेंट कंपनी है जो कि मार्केट लीडर है, H D F C A M C. ये हमेशा ऐसा मौका नहीं देता है फ्रेंड्स, ये अभी मौका दे रहा है, ये मौका आप सोच के चलिए, ठीक है। यहाँ पे लॉन्ग टर्म में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म में भी अठारह परसेंटेज का रिटर्न दिया है, लेकिन ये बहुत अंडर परफॉर्मेंस दे रहा है, क्योंकि ये स्टॉक ऐसा इतना ज़्यादा दिन यहाँ पे नीचे रहेगा बोल के मुझे भी नहीं पता, लेकिन इतना दिन से करेक्शन हो रहा है, मैं भी उसके साथ में शामिल हूँ। मैंने यहाँ पे भी बाय किया हूँ, ठीक है, यहाँ पे इस रेंज पे 2000 के लेवल पे यहाँ पे भी बाय किया था, उसके बाद में यहाँ पे भी मैंने बाईस सौ तेईस सौ रुपये का रेंज पे भी बाय किया हूँ, ठीक है। तो अभी यहाँ पे आया, यहाँ पे भी मैं कुछ बाइंग कर रहा हूँ, जितना मेरे पास में फंड है इस हिसाब से बाइंग करते जा रहा हूँ। ये कंपनी सॉलिड कंपनी है, मुझे अभी भी पता है यहाँ पे कैपिटल डबल होने वाला है, इसमें तो मुझे हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ, कोई भी स्टॉक बाय करने से पहले खुद का एनालिसिस जरूर कर लीजिए, क्योंकि ऐसा बिल्कुल भी मैं नहीं है आपको रिकमेंड कर रहा हूँ कि ये स्टॉक बाय करके चलो, आप खुद का एनालिसिस जरूर कर लीजिए, उसी बेसिस पे आपको स्टॉक को लेना है। क्योंकि मेरा मेरा कैपेबिलिटी है, मैं अगर ये स्टॉक अगर एक साल भी नहीं मूवमेंट होता है, मैं बियर कर सकता हूँ, मैं ये स्टॉक को अपना होल्डिंग में रख सकता हूँ, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। स्टॉक डिविडेंड यील्ड भी बहुत ज़बरदस्त डिविडेंड यील्ड भी देखता है, देखिए स्टॉक में डिविडेंड भी देखिए one point five eight percentage का डिविडेंड भी है, और 62 परसेंटेज का एनालिस्ट बोल रहे हैं कि स्टॉक को बाई करके चल सकते हैं। कंपनी देखिए मोर ओवर 45,000 करोड़ का मार्केट कैप है, ठीक है। और कंपनी यहाँ पे देखिए stock market में वन जीरो सिक्स, एक सौ छह नंबर रैंक में आता है ये स्टॉक। तो मेरे हिसाब से ये स्टॉक में अपना पोर्टफोलियो में लेके चलना चाहिए, बहुत अच्छा सा वेल्थ बना के देगा ये स्टॉक, इसमें कोई भी डाउट हमें नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक है, ये भी एक दिग्गज बैंक है, icici bank है, ठीक है। ये एक Multibagger स्टॉक है, प्योर Multibagger रिटर्न आपको बना के देगा। ऐसा बिल्कुल भी मैं नहीं मना कर रहा हूँ कि एच डी एफ सी बैंक को मत लीजिए, वो भी एक प्योर Multibagger है, ठीक है। और कोटक महिंद्रा बैंक वो भी एक प्योर Multibagger है। आपको जिसमें इन्वेस्टमेंट करना है आप कर सकते हैं। मैंने एक स्टॉक सिलेक्शन किया हूँ icici bank, अगर आपका फेवरेट है कोटक महिंद्रा तो आप कोटक महिंद्रा को भी सिलेक्शन कीजिए, या तो फिर एच डी एफ सी को सिलेक्शन कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तीनों को तीनों Multibagger स्टॉक है, बैंकिंग सेक्टर के मार्केट लीडर है। तो यहाँ पे स्टॉक का ऑल टाइम हाई देखिए, यहाँ पे 867 से स्टॉक ऑलरेडी आ चुका है 700 पे, मतलब स्टॉक में डेढ़ सौ, एक सौ सत्तर रुपये, एक सौ सत्तर रुपये तक करेक्शन हो चुका है। और यहाँ पे देखिए 98% परसेंटेज एनालिस्ट बोल रहे हैं कि बाय करके चलिए। ये देखिए कितना बढ़िया सा एनालिस्ट, सारे एनालिस्ट बोल रहे हैं कि ये स्टॉक को बाय करके चलो। ऐसा स्टॉक में डर लगेगा क्या? और कंपनी का मार्केट कैप देखिए four lakh eighty five thousand crore का मार्केट कैप है, प्राइवेट बैंक का दिग्गज बैंक है, मार्केट लीडर भी है, ठीक है। देखिए जब जब स्टॉक गिरता है ना, जब भी कोई ये गिरावट में बाई करता है ना, तो उसका बहुत बड़ा वेल्थ बनता है, ठीक है, ऐसा स्टॉक में।
नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि फाइनेंस का मार्केट लीडर है बजाज फाइनेंस, ठीक है। तो यहाँ पे बजाज फाइनेंस भी बहुत बढ़िया सा मौका दे रहा है। छह हज़ार नौ सौ तिहत्तर का प्राइस पे अभी स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। अगर स्टॉक में देखेंगे बहुत बढ़िया वेल्थ बना के दिया है। देखिए एक लाख चौवन हजार परसेंटेज का रिटर्न दिया है, ठीक है। बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक बना है। तो ये स्टॉक में सबको तो करोड़पति बना दिया है जिन्होंने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट किया है। तो मेरे हिसाब से ये स्टॉक बिल्कुल अभी बाइंग का अपॉर्चुनिटी दे रहा है। 61% का एनालिस्ट बोल रहे हैं स्टॉक को बाई करके चल सकते हैं। कंपनी एक लार्ज कैप कंपनी है, four lakh twenty three thousand crore का मार्केट कैप है, ठीक है। अगर उसी हिसाब से देखेंगे तो कंपनी का पी अभी भी 95 पे है, क्योंकि ये स्टॉक प्रीमियम पे हमेशा ही ट्रेड होता है। ये एक टाइम था कोविड के टाइम पे स्टॉक का ज़्यादा धुलाई हो गया था, ज़्यादा पिटाई हो गया था, लेकिन उस टाइम पे मैंने बाई किया था, बहुत अच्छे पैसे कमाया, ठीक है। तो अभी भी अगर आपको बाई करना है तो अभी आप बाई कर सकते हैं, स्टैगर्ड वे में कर सकते हैं। अभी थोड़ा सा बाई करके चलिए, और थोड़ा सा करेक्शन होगा तो और थोड़ा सा बाई कीजिए, ठीक है। पूरा एक डायरेक्टली इस लेवल पे बाइंग करने का कुछ भी सलाह नहीं दे रहा हूँ मैं, क्योंकि और भी अगर करेक्शन होगा और भी थोड़ा सा बाई करके चल सकते हैं, ठीक है। और स्टॉक अभी आठ यहाँ पे एट थाउजेंड फिफ्टी का ऑल टाइम हाई है, स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है सिक्स थाउजेंड नाइन हंड्रेड पे। बढ़िया सा स्टॉक है, इसको भी लिया जा सकता है, ये आपको बहुत बड़ा वेल्थ बना के दे सकता है। और जो भी स्टॉक अगर आप Swing trade के लिए लेंगे तो उसका लाइफ टाइम हाई पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना है फ्रेंड्स, ठीक है। और सारे स्टॉक का एनालिसिस भी है, आपको अगर एनालिसिस देखना है वहाँ पे जाके चैनल पे जाके जरूर देख सकते हैं फ्रेंड्स। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि सिक्स स्टॉक है। फ्रेंड्स मैंने ये स्टॉक का बहुत पहले भी मैं आपके साथ में शेयर किया हूँ। ये जो स्टॉक है ना, तो ये आपका पोर्टफोलियो में अगर नहीं है तो आप इसको लेके चल सकते हैं, बहुत बढ़िया सा रिटर्न आपको कमा के देगा ये स्टॉक, ठीक है। जब बाईस सौ रुपये के पास में था तभी मैंने बताया था कि ये स्टॉक में बाइंग का अपॉर्चुनिटी है, आप डरिए मत, ठीक है। अभी भी अगर आपने नहीं लिया, अभी भी वक्त है तो इस स्टॉक में कंसिडर कर सकते हैं। देखिए कंपनी का अगर स्टॉक का ऑल टाइम हाई देखेंगे 4245 है, स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 2600 पे, ठीक है। बहुत बढ़िया करेक्शन पे अभी भी है और स्टॉक में 74 का पी पे अभी भी स्टॉक चल रहा है, प्रीमियम वैल्यूएशन पे अभी भी स्टॉक ट्रेडिंग हो रहा है। यहाँ पे 21,000 करोड़ का मार्केट कैप है, मिड कैप स्टॉक है, ठीक है। तो ये पे ये स्टॉक में भी आप बिल्कुल इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं, कोई भी डरने का कोई रीजन नहीं है। देखिए 200 परसेंटेज का रिटर्न बना के दिया है जिसने यहाँ पे 2015 में इन्वेस्टमेंट किया है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे, जो भी ये भी एक बहुत बड़ा Multibagger स्टॉक है, स्मॉल कैप स्टॉक है, affle India है। फ्रेंड्स ये affle India में अगर आपने इन्वेस्टमेंट नहीं किया है तो आप भी करके चल सकते हैं, ये बहुत बड़ा वेल्थ बना के दे सकता है। 16,000 करोड़ का मार्केट कैप है, 100% एनालिस्ट बोल रहे हैं कि ये स्टॉक को बाई करके चल सकते हैं। देख सकते हैं 100% एनालिस्ट यहाँ पे बोल रहे हैं कि ये स्टॉक को बाई करके चल सकते हैं। तो इसमें बहुत बड़ा वेल्थ बनेगा। इसका एक शॉर्ट टर्म का टारगेट भी मैंने चैनल पे पोस्ट किया हुआ है, तो आप जाके वहाँ पे शॉर्ट टर्म का टारगेट भी दे सकते हैं Swing trade में। मैंने स्टॉक को आई थिंक मैंने 1650 का टारगेट दिया था और ये स्टॉक शायद 1500 तक यहाँ पे देखते हैं कहाँ तक गया था, मुझे लगता है 1500 तक का गया था ये लेवल, करेक्ट। यहाँ पे 14, यहाँ पे यस करेक्ट 1511 का लेवल तक गया था। तो लेकिन मेरा जो जीटी ट्रेडर था यहाँ पे 1650 का था, मैंने इसको कप विथ हैंडल पैटर्न पे 1650 का मैंने टारगेट दिया हुआ था, लेकिन यहाँ पे मार्केट करेक्शन हुआ, उसके साथ में स्टॉक भी नीचे आ गया था, नहीं तो मेरा अब तक का टारगेट भी अचीव हो चुका होता, ठीक है। Swing trade के लिए मैंने लिया था। तो ये स्टॉक अगर आपका पोर्टफोलियो में नहीं है तो मेरे हिसाब से ये आपको लॉन्ग टर्म में बहुत अच्छा वेल्थ बना के दे सकता है। 16,000 करोड़ का मार्केट कैप है। स्टॉक ने अभी तक का 591% का रिटर्न दिया है। 2019 से जब लिस्टिंग हुआ है, 2019 से दो साल हुआ है, दो साल में यहाँ पे 600% का रिटर्न दिया है। ये कोई कम नहीं होता है। उसके साथ में डेट फ्री कंपनी है, लो डेट कंपनी है, सॉरी 0.16% का डेट है, तो लो डेट कंपनी है। तो ये स्टॉक में बिल्कुल आप खरीदारी का मौका बना सकते हैं। जिस हिसाब से डिजिटलाइज चल रहा है और एडवर्टाइज वगैरह चल रहा है, ये कंपनी एडवर्टाइज वगैरह की फील्ड में है। तो यहाँ पे नेक्स्ट कंपनी के बारे में बात करेंगे जो कि रूट मोबाइल है। तो ये स्टॉक में आप बिल्कुल यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके चल सकते हैं। यहाँ पे भी हंड्रेड परसेंटेज का यहाँ पे बाइंग का रिकमेंडेशन दिया हुआ है बाय एनालिस्ट से। और यहाँ पे 9600 करोड़ का मार्केट कैप है, जो कि एक स्मॉल कैप स्टॉक है। मैंने पहले भी बताया था कि आपको फाइव स्टॉक्स मैंने स्मॉल लार्ज कैप का बता रहा हूँ, उसके बाद में स्मॉल कैप के बारे में बात करेंगे। ये स्मॉल कैप स्टॉक है, 9600 करोड़ का मार्केट कैप है। और स्टॉक में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आर ओ सी थर्टी थ्री का और डेट फ्री कंपनी है, ठीक है, और डेट फ्री कंपनी है। तो उसके साथ में अगर आप लॉन्ग टर्म का चार्ट पैटर्न देखेंगे ना, देखिए बहुत बढ़िया सा वेल्थ बना के दिया है। जब से लिस्टिंग हुआ है ना, 135% का रिटर्न दिया है स्टॉक, बहुत बढ़िया रिटर्न दिया है स्टॉक। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि यहाँ पे बहुत अच्छा आपका वेल्थ बन सकता है। अगर आप Swing trade के लिए लेंगे ना तो बहुत अच्छा पैसा यहाँ पे बन सकता है। मैं ऑलरेडी ये स्टॉक में बाइंग करके रखा हुआ है। अगर आपके पोर्टफोलियो में है तो मेरे हिसाब से आपको होल्ड करना चाहिए। अगर आपने अभी तक कंसिडर नहीं किया तो अभी भी कंसिडर करके चल सकते हैं। अभी जिस हिसाब से अभी टाइम आ रहा है, मार्च स्टार्ट हो चुका है, यहाँ पे कूलर बिजनेस है तो इनका यहाँ पे अभी बहुत बढ़िया से बिजनेस बढ़ेगा, तो यहाँ पे बहुत बढ़िया से रेवेन्यू आएगा, नेट प्रॉफिट आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अभी स्टॉक जो ट्रेडिंग हो रहा है वन वन थाउजेंड एटी थ्री पे। अगर हम बात करेंगे यहाँ पे कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है जो कि 7500 करोड़ का मार्केट कैप है और यहाँ पे 78 परसेंटेज, सेवेंटी एट परसेंटेज का एनालिस्ट यहाँ पे बाई करने के लिए सजेशन दे रहे हैं। तो स्टॉक का अभी पी अभी भी 70 पे है, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे अच्छा आपका पैसे बन सकता है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे स्टॉक का ऑल टाइम हाई जो है यहाँ पे 2200 है, स्टॉक अभी ट्रेडिंग हो रहा है 1083 पे। अगर आप यहाँ पे ये स्टॉक में बने रहेंगे ना तो यहाँ पे एक दो साल में आपका 100% गेन मिल जाएगा, नो डाउट, इसमें कोई डाउट ही नहीं है, ठीक है। तो देख लीजिए आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अगर आपको शॉर्ट टर्म का गेन चाहिए तो शॉर्ट टर्म गेन के लिए ले लीजिए। 1500 का लेवल पे आप प्रॉफिट बुकिंग करके निकल सकते हैं। यहाँ पे एक 1500 का जो लेवल है तो यहाँ पे ये है, यहाँ पे 1500 का लेवल पे यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है, आई थिंक यहाँ पे एक रेजिस्टेंस है यहाँ पे, तो उस हिसाब से आप थोड़ा सा ज़रूर देख लीजिएगा। इसका डिटेल एनालिसिस भी यहाँ पे चैनल पे है, आप जाके ज़रूर देख लीजिएगा कहाँ पे अगर शॉर्ट टर्म के लिए लेंगे तो कौन से टारगेट पे आपको प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए। अगर आप दो साल स्टॉक में होल्डिंग करेंगे तो आपका पैसे डबल हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे जो कि एक Multibagger स्टॉक है और मेरा फेवरेट स्टॉक है। आप बोले हैं कि इसका तो प्रॉफिट तो लॉस में जा रहा है, इतना तो प्रॉफिटेबल नहीं गेन किया है इस लास्ट क्वार्टर में, तो आप कैसे बोल रहे हो? फ्रेंड्स इसका ट्रैक रिकॉर्ड देखिए, कोई भी स्टॉक आप बाई कर रहे हैं ना तो उसका पहले का ट्रैक रिकॉर्ड देखिए, कंपनी का ट्रैक रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, बहुत जबरदस्त रिटर्न दिया है। कंपनी 10-15 साल से बिजनेस चल रहा है, ऐसा क्या एक ही क्वार्टर में इसका बिजनेस खत्म हो जाएगा ऐसा लगता है क्या? ऐसा कभी होता नहीं है, ठीक है ना। जो हम सोचते हैं स्टॉक नीचे गिरता है तो हमारा मन डगमगाता है, लेकिन स्टॉक जब भागता है उस टाइम पे उतावलापन होता है, फिर टॉप में जाके हम फंस जाते हैं। जैसे अभी हुआ है अबाउट इंडिया में बहुत सारे फ्रेंड्स का हुआ है, उनका कमेंट सेक्शन में मैं देख के ये कर रहा हूँ। मैं इसीलिए ऑल टाइम हाई पे कभी भी स्टॉक में बाइंग नहीं करता हूँ। लेकिन फिर भी मैं एक चीज़ बता दूं, किसने भी बाइंग करके फंसा हुआ है अबाउट इंडिया में, आपको बिल्कुल पैनिक करने की जरूरत नहीं, वो ग्रेट कंपनी है, आपका फिर से पैसे बनेगा। और जब लेकिन फिर भी वहाँ पे अगर आप बाय डिप्स में बाय करते तो वहाँ पे टॉप में सेल करते तो आपका अच्छा पैसा बनता। लेकिन फिर भी अगर किसी का वहाँ पे फंसा हुआ है कोई लेवल पे, अबाउट इंडिया को होल्ड कीजिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं, ग्रेट कंपनी है, ठीक है। तो यहाँ पे टेस्टी बाइट में बहुत अच्छा पैसा बन सकता है फ्रेंड्स। यहाँ पे स्मॉल कैप स्टॉक है, 2700 करोड़ का मार्केट कैप है, तो किसी भी वक्त वहाँ पे बहुत बढ़िया सा जंप आएगा, तो उस टाइम पे आप प्रेडिक्ट नहीं कर सकते कब आएगा, ठीक है। लेकिन नेक्स्ट हो सकता है नेक्स्ट क्वार्टर में बढ़िया सा रिजल्ट आ जाए तो स्टॉक बिल्कुल भागने लगेगा, ठीक है। तो ये स्टॉक में भी अपना पोजीशन बनाना चाहिए। यहाँ पे आर ओ सी एटीन परसेंट इसका आर ओ सी है और डेट थोड़ा सा है कंपनी के ऊपर, zero point five six percent का डेट है कंपनी के ऊपर, तो इसको भी आप कंसिडर करके चल सकते हैं। ये दस कंपनी के बारे में मैंने आपको बताया। कोई भी स्टॉक बाय करने से पहले आप अपना फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, उसी बेसिस पे आपको किसी भी स्टॉक में पोजीशन बनाना है। इसमें मेरा कहने से आपको थोड़ा समझना है और खुद का एनालिसिस करना है, खुद का एनालिसिस के बेस पे ट्रेड करना है। फ्रेंड्स अगर आपके पास में कोई फंडामेंटल वीक स्टॉक है, अभी भी आपको अपॉर्चुनिटी है, तो इमीडिएटली वो स्टॉक से निकल के बढ़िया सा स्टॉक अपना पोर्टफोलियो में ले लीजिए, पैसे डबल हो सकता है एक साल में। फिर से मैं बता रहा हूँ, पैसे डबल हो सकता है, ठीक है। ऐसा कोई गारंटी नहीं है, लेकिन आपको भी पता होगा जरूर हो सकता है, कौन सा स्टॉक में हो सकता है आपको अगर पता है कमेंट सेक्शन में जरूर लिख दीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्रेंड्स के साथ में वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। Thank you very much for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।